हेलो दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ कि जो ईएसआई का जो सिस्टम होता है जिसमें आप अपना जो इलाज करवाते हैं ईएसआई एम्प्लॉय के लिए, तो वो किस तरह से होता है। तो आप स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं कि सबसे पहले आपको क्या करना होता है, अपना ईएसआई की जो वेबसाइट है उसको आप ओपन करेंगे। इसमें आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि अपना जो contribution है वो आप किस तरह से चेक कर सकते हैं और आपका जो हेल्थ रिपोर्ट जो है वो किस तरह से है। तो जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आपको यहाँ पर यूजर नेम और कैप्चा कोड डालना होता है। तो यूजर नेम किस तरह से डालना होता है वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एक ई पहचान कार्ड का जो एक इंश्योरेंस है, जो ये आप ये फॉर्म देख पा रहे हैं, इसमें आपकी जो एम्प्लॉय की जो पूरी रिपोर्ट है, ये जो फॉर्म होता है, ये जो डिटेल है, ये आपका जो एम्प्लॉयर होता है, मतलब जो नियोक्ता होता है, जिस जगह आप नौकरी करते हैं, आपको वो ये फॉर्म अवेलेबल करवा देंगे। तो उसमें आपको एक इंश्योरेंस नंबर मिलता है। अगर आपके पास ये कार्ड नहीं है, क्योंकि पहले कार्ड मिला करता था, आजकल इसी तरह से ई पहचान कार्ड होता है। तो इसमें से आपने कॉपी किया और यहाँ पर मैंने उसको पेस्ट कर दिया है और जो कैप्चा कोड होता है वो आप यहाँ पे फिल कर दें। कैप्चा कोड डालने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद जो भी आपका contribution होता है, तो मैं आपको जानकारी दे दूं, पहले जो contribution था वो जो एम्प्लॉय होता है कर्मचारी का, उसका था 1.75% और जो नियोक्ता होता था, जो जिसके यहाँ पे आप नौकरी करते हैं, वो होता था 4.75%। तो टोटल 6.5% होता था। लेकिन आजकल ऐसा नहीं है। 1 जुलाई 2019 से जो कर्मचारी है उसका जो परसेंटेज होता है वो होता है 0.75% और जो कर, जो नियोक्ता है उसका होता है 3.25%। इस तरह टोटल 4% होता है। तो अभी आप जैसे स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, तो यहाँ से जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरह से आप अपनी जो पर्सनल जानकारी होती है वो आप देख सकते हैं और ये जो डिटेल है वो आप यहाँ पे अपना जो एडिट भी करवा सकते हैं, लेकिन एडिट आप नहीं कर सकते। इसमें आपको अपनी पूरी फैमिली की जो डिटेल होती है, उसमें जो अपना आधार कार्ड की डिटेल है, ये हमेशा अपडेटेड रहनी चाहिए, क्योंकि कभी भी जरूरत पड़ने के समय अगर आप अपनी फैमिली का अगर किसी भी पर्सन का इलाज करवाना चाहेंगे तो उसकी अपडेटेड होनी चाहिए। तो अगर आप contribution डिटेल देखना चाहते हैं कि आपका जो contribution है वो किस तरह से आप देख सकते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे आपने contribution जो पीरियड है वो आपने सेलेक्ट कर लिया और कौन से साल का है। तो जैसे इसमें 2018 से इसका रजिस्ट्रेशन है, इसलिए 2018 से पहले का नहीं मिल पाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टोटल जो एवरेज जो सैलरी होती है, मंथली सैलरी वो आपको मिल गई, कितने दिन आपने काम किया, और जो एम्प्लॉय का जो contribution था जो कि पहले 1.75% था वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा जो भी इसमें जो जानकारी है वो आप यहाँ से अगर आपको अपडेट करवाना चाहते हैं तो आपको या तो ऑफिस जाना पड़ेगा या फिर जहाँ पर आपके जो नियोक्ता होते हैं, जिस जगह आप नौकरी करते हैं, वहाँ से आप चेंज करवा सकते हैं। तो अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि अगर आपने जो भी आप अपना contribution अगर आप देखना चाहते हैं कि आपने आपका जो सैलरी का कितना हिस्सा आप जो है वो ESI employ state और जो इंश्योरेंस Corporation जो होता है उसके पास जाता है, जहाँ से आप इलाज करवा सकते हैं। इसमें आपकी जो बेसिक डिस्पेंसरी होती है वो होती है नियरेस्ट, और उसके बाद में जो भी एक जो बड़ा अस्पताल होता है वहाँ पर आप फॉरवर्ड कर दिए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख देख पा रहे हैं contribution देखने के बाद आगे की जो डिटेल है वो आप देखें कि इसमें क्या होगा कि आपका जो क्लेम अगर आपने लिया है, कभी इलाज करवाया है, अगर आपने मान लो कभी बीमार पड़े हैं, हॉस्पिटल में एडमिट रहे, तो उसका जो स्टेटमेंट है कि आपको क्लेम पास हुआ या नहीं हुआ, तो वो आप यहाँ पे जानकारी देख सकते हैं। इसके अलावा जो होता है आपका बेनिफिशियरी फीडबैक फॉर्म, आपको ये जो जानकारी है जो यहाँ पे जो कैसी लग रही है उसके बारे में अगर आपको जानकारी देनी है, अगर आपको मान लो कोई कंप्लेन है, अगर आपका जो भी एम्प्लॉय का आ, मतलब जो डॉक्टर है या किसी तरह का जो इस जो डिपार्टमेंट है उससे अगर आपको कोई शिकायत है, कोई कंप्लेन है, तो वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि जो भी आपकी जो कोई प्रॉब्लम्स रही है उसका सोल्यूशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो आपका जो ऑफिशियल्स जो हैं उनके बारे में आपको फीडबैक देना होता है। इसके अलावा जो आप है जो आपकी जो ई हेल्थ कार्ड है, अब तक आपने कितना इलाज लिया है और कौन कौन सी दवाइयाँ आपको दी गई हैं, तो उसकी जो डिटेल है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन अभी तक यहाँ पे कोई भी डिटेल नहीं है क्योंकि कभी क्लेम नहीं लिया गया है। तो अगर आप जैसे कभी इलाज करवाने के लिए हॉस्पिटल में अगर आप जाते हैं तो वहाँ पर ही जानकारी आपको मिल जाएगी। तो इस तरह से आपको ये जो जानकारी है वो आपको मिली है, तो आप हमें ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.